जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। आज गुरुवार और राहु काल दोपहर डेढ़ बजे से तीन बजे तक रहेगा। इस बीच में हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करने से बचना चाहिए। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, भाग्य साथ देगा, नए कार्य का योग। क्या करें? नमोकार महामंत्र की एक माला फेरें। वृषभ राशि वाले, रुके कार्य बन सकते हैं, दोस्तों से सहयोग मिलेगा। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का पैंतालीसवां काव्य नौ बार पढ़ें। मिथुन राशि वाले, स्वास्थ्य को लेकर गंभीर रहें, दोस्तों से सावधान रहें। क्या करें? अगर संभव हो तो सफ़ेद वस्त्र धारण करें। कर्क राशि वाले, समय अनुकूल है, प्रॉपर्टी से लाभ हो सकता है। क्या करें? ओम ह्रीं श्री मुनि सुब्रतनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। सिंह राशि वाले, आलस्य को हावी ना होने दें, क्रोध से बचें। क्या करें? शीतल जल की प्याऊ में यथासंभव दान दें, सहयोग करें। कन्या राशि वाले, मानसिक तनाव की समस्या आ सकती है, मन बेचैन ना होने दें। क्या करें? मुनिराज के दर्शनों का लाभ अवश्य लें। तुला राशि वाले, सेवकों से तालमेल बैठाएं, व्यापार में समस्या का योग। क्या करें? हल्दी चंदन का टीका माथे पर लगाएं। वृश्चिक राशि वाले, प्रॉपर्टी से संबंधित आज कोई फैसला ना लें, यात्रा का योग। क्या करें? सेवकों की यथासंभव मदद करें। धनु राशि वाले, धर्म स्थल पर समय व्यतीत करें, गरीबों की भी यथासंभव मदद करें। क्या करें? पंद्रह मिनट का मौन दिन में दो बार रखें। मकर राशि वाले, धैर्य बनाए रखें, परेशानी से परेशान ना हों। क्या करें? नमो सिद्धानम की एक माला फेरें। कुंभ राशि वाले, दिन अच्छा है, नए कार्यों की शुरुआत कर सकते हैं। क्या करें? सरसों के तेल का यथासंभव दान करें। मीन राशि वाले, स्वास्थ्य को लेकर गंभीर रहें, यथासंभव जांच कराएं। क्या करें? तले हुए भोजन का आज परहेज रखें, तले हुए भोजन का त्याग करें।
राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, आज मल्टी स्टोरी बिल्डिंग का ज़माना है और अगर आप कोई नया फ्लैट लेने की सोच रहे हैं मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में, तो ध्यान रखें, अगर आप पृथ्वी तत्व प्रधान हैं तो आपको ग्राउंड फ्लोर या फर्स्ट फ्लोर का फ्लैट लेना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से ये आपके जीवन में काफ़ी सहयोगी बनेगा। तो ध्यान रखें, पृथ्वी तत्व के लोगों को ग्राउंड फ्लोर या फर्स्ट फ्लोर का फ्लैट लेना लाभदायक होता है। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है वरुण जैन जी ने रोहतक से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, पिछले पाँच साल से मेरा वक्त बहुत ख़राब चल रहा है, ऐसा कब तक चलेगा और मुझे क्या करना चाहिए? देखिए वरुण जी, मैं आपको बता दूं, आपने जो अपनी कुंडली मेरे पास भेजी है, इसके अनुसार आपकी कुंडली में नीच के सूर्य की दशा चल रही है और सूर्य की दशा छः साल की होती है। और आपको सुनकर ताज्जुब होगा कि ये पाँच साल पूर्व ही आपके जीवन में आई है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये दशा अभी एक साल और चलेगी। उसके बाद आने वाली चंद्रमा की दशा आपके जीवन में एक बड़ा परिवर्तन लेकर आएगी, क्योंकि चंद्रमा आपका उच्च का बैठा हुआ है। ये एक साल आपके आराम से निकल जाएं, इसके लिए आपको दो उपाय करने चाहिए। एक तो सुबह उठते ही ओम ह्रीं श्री पद्म प्रभु जिनेन्द्राय नमः की माला फेरें और रोजाना एक पद्म प्रभु जी का चालीसा पढ़ें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका एक साल का समय आराम से निकल जाएगा और उसके बाद का समय निश्चित रूप से अच्छा है। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।